साधुओं की लिंचिंग क्यों हुई, ये सेकुलरों से मत पूछिए, ये उनसे पूछिए जो लिंच मॉब को माला पहना रहे थे। भीड़ की हत्या को वैधता देने वाले सूत्राधारों से पूछने की हिम्मत नहीं है, इसलिए आप लेखकों, पत्रकारों को ताना मार रहे हैं। उनको अवार्ड वापसी गैंग बताने में भी आप ही सबसे आगे थे। अपनी आत्मा से पूछिए। झारखंड से लेकर यूपी तक, दादरी से लेकर राजस्थान तक लिंच मॉब को भगत सिंह के बच्चे कौन लोग बता रहे थे? इंस्पेक्टर सुबोध कुमार तो हिंदू थे, उनके हत्यारों को माला किसने पहनाई? कौन बता रहा था कि इंस्पेक्टर से ज़्यादा ज़रूरी है गाय पर बात करना? उन्माद और घृणा में बुद्धि खो न गई हो तो याद कीजिए कि लेखकों को अवार्ड वापसी गैंग क्यों कहा गया? इसलिए कि वो भीड़ के कानून के खिलाफ बोल रहे थे, अपने पुरस्कार वापस करके विरोध कर रहे थे। हत्या प्रेमी गैंग के लिए निराशा की बात यह है कि बहुत कोशिश करने के बाद भी कोरोना से लेकर महाराष्ट्र तक मामला ठीक से हिंदू मुस्लिम में तब्दील नहीं हो पा रहा है। पालघर में लिंचिंग करने वाले और मरने वाले एक ही समुदाय के लोग हैं। PalgharLynching उतनी ही वीभत्स घटना है जितनी दूसरी घटनाएं। हत्या अलग अलग मीटर पर नहीं नापी जाएगी, फिर भी इस पर प्रतिक्रिया अलग ढंग से क्यों आ रही है? जो लोग मॉब के लिए माला लेकर खड़े थे वो मानवतावादी कैसे हो गए? जवाब है घृणा का घिनौना एजेंडा। यही वो रवैया है जिसने एक घिनौने अपराध को वैधता देने की कोशिश की। सेकुलर तब भी कह रहा था कि इसे रोक दो, सेकुलर आज भी कह रहा है कि इसे रोक दो। इसके अलावा सेकुलर बुद्धिजीवी के पास क्या ताकत थी? उसने अवार्ड वापस करके विरोध किया तो इसका मजाक उड़ाया गया। कानून और अदालतों को ठेंगा किसने दिखाया? भीड़ का न्याय किसने शुरू किया? कभी गाय के बहाने, कभी कोरोना के बहाने, कभी चोरी के बहाने भीड़ के मुंह खून लग चुका है। इसका सूत्रधार कौन है? अब भी खुलकर इसकी निंदा करने में किसका हलक सूख रहा है? क्या भारत में पहले अपराध नहीं होते थे? क्या अपराधियों को सजाएं नहीं हुई हैं? भीड़ का न्याय तंत्र क्यों खड़ा किया गया? सवाल उठाने वाले को देश विरोधी कौन बोल रहा था? जो लोग सेकुलरिज्म का आज मजाक उड़ाते हैं, क्या वो समझते हैं कि किसी भी युग में सांप्रदायिकता को बड़े सम्मान से देखा जाएगा? मजाक उड़ाने वाले इस देश का और लोकतंत्र का मजाक उड़ा रहे हैं। सेकुलरिज्म लोकतंत्र का अभिन्न अंग है, कम्युनिज्म लोकतंत्र का दुश्मन। आप इसका नुकसान भले कर रहे हैं, क्रूरता और बर्बरता को आप मानवीयता सिद्ध नहीं कर सकते। ऐसा करने की कोशिश में तमाम धरती पछाड़ आए और इसी माटी में बिला गए। विरोधियों की मत सुनिए तो कम से कम लोकतंत्र के लिए घृणा की राजनीति को हतोत्साहित कीजिए, वरना अखलाक से शुरू सिलसिला इंस्पेक्टर सुबोध तक पहुंच गया तो साधु संत और आम नागरिक की क्या हैसियत है। मध्यकालीन बर्बरता जिसे दुनिया सदियों पहले त्याग चुकी है, ये आपको कहीं का नहीं छोड़ेगी।